Dosa batter से बहुत ही बढ़िया रेसिपी आज हम बनाकर तैयार करने वाले हैं। शायद ही आपने कभी पहले देखी हो। इस तरीके से आप भी ज़रूर बनाकर देखिएगा इस रेसिपी को। तो सबसे पहले हम डोसा बैटर तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कप चावल लिए हैं। आप कोई भी चावल ले सकते हैं, टुकड़े वाले चावल भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास हो उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। और जिस भी कप से आपने चावल लिए हैं उसी से वन फोर्थ कप उड़द की दाल मैंने ली है धुली हुई, इनका छिलका उतरा हुआ है। और साथ ही में दो चम्मच मैंने चने की दाल ली है। इसी के साथ में आधा छोटा चम्मच मेथी दाना लेंगे और इसे भी डालकर अच्छे से धो लेंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से तीन से चार बार धो लेना है। उसके बाद इसमें दो कप हम पानी डालकर इन्हें भीगने के लिए रखेंगे। मेथी दाना कम ही डालना है, मेथी दाना आप ज़्यादा डाल देंगे तो जो हमारा पेस्ट है वो कड़वा हो सकता है, तो ध्यान रखिएगा मेथी दाना कम डालिएगा। तो इसे भीगने के लिए रख दिया था मैंने और पाँच से छः घंटे के लिए इसी तरीके से छोड़ दिया था। काफ़ी अच्छे से भीग चुका है जो हमारा ये दाल चावल है। तो इसे पानी से अलग करेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर मिक्सी के जार में पीस लेंगे। इस तरीके से जो हमारा पेस्ट है बिल्कुल बारीक हो जाता है। इन सारे ही पेस्ट को हम पीस कर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पतीला लिया है इसे रखने के लिए ताकि इसमें काफ़ी अच्छे से फर्मेंट होकर फूल सके, काफ़ी स्पेस मिले इसे। तो यहाँ पर सारे ही पेस्ट को मैंने पीस कर तैयार कर लिया है और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सभी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाए। इसमें नमक नहीं डालना है। इसी तरीके से हम इसे छोड़ देंगे दस से बारह घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर। गर्मी है तो बहुत जल्दी ये फर्मेंट हो जाता है। आप चाहें तो इसे धूप में भी रख सकते हैं। धूप में ये तीन से चार घंटे में ही फर्मेंट हो जाता है। तो ये देखिए, ये जो हमारा मिक्सचर है इस तरीके से तैयार हो गया, काफ़ी अच्छे से फर्मेंट हुआ है। इसे मैंने बारह घंटे के लिए इसी तरीके से रूम टेम्परेचर पर छोड़ दिया था। बहुत ही बढ़िया से फर्मेंट हो चुका है जो हमारा मिक्सचर है। इससे आप इडली, डोसा, वड़ा, appe कुछ भी बना सकते हैं, बहुत ही बढ़िया बनते हैं। तो इसे हम साइड में रखते हैं और स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया, इसमें बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल मैंने डाला है और अब इसमें हम डाल रहे हैं प्याज। तो मैंने दो चम्मच कटे हुए प्याज लिए हैं, जिस भी शेप में आप कट करना चाहते हैं उस शेप में कट कर सकते हैं। इसी तरीके से शिमला मिर्च मैंने एक चम्मच डाली है और दो चम्मच Sweet corn डाली है। इन्हें थोड़ा सा पका लेते हैं ताकि जो सब्जियां हैं कच्ची ना लगें। तो लो मीडियम फ्लेम पर इन्हें पकाना है और इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इसमें एक से दो चम्मच मैंने टमाटर भी डाल दिए जिनके बीजों को अलग कर लिया था और इन्हें भी पका लेते हैं। हल्का सा पकाना है, तीन से चार मिनट लग जाती है इन्हें पकने में। तो जो हमारी स्टफिंग है तैयार हो गई है। गैस को हम बंद कर देंगे और जो इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करनी है उन्हें डाल लेते हैं। तो लाल मिर्च मैंने डाली है एक छोटा चम्मच, साथ ही में pizza seasoning डालेंगे एक छोटा चम्मच, नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और दो चम्मच Tomato sauce मैं डाल रही हूँ। आप चाहें तो पिज़्ज़ा सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर Tomato sauce का इस्तेमाल किया है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। और जो हमने डोसा बैटर था उसे एक बाउल में डाला है। थोड़ा सा बैटर मैंने ले लिया है, इसमें नमक डाल लेते हैं क्योंकि हमने नमक नहीं डाला था डोसा बैटर में, तो इसलिए नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर appe पैन लिया है और appe पैन में थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे, इस तरीके से ग्रीस कर लेंगे इसे ताकि जो हमारा ये नाश्ता है इसमें चिपके नहीं। तो ऑयल को अच्छे से लगा लेते हैं, इस तरीके से स्प्रेड कर लेंगे ऑयल को अच्छे से। उसके बाद जो हमने मिक्सचर तैयार किया है उसे इसमें फिल करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा डालना है इसमें मिक्सचर, आधा भरेंगे, ज़्यादा नहीं भरना है क्योंकि इसमें स्टफिंग भी हमें डालनी है।
और इसमें चीज़ भी हमें डालनी है। तो इस तरीके से स्टफ़ कर लिया है मैंने इन सभी को। अब इसमें जो हमने स्टफिंग तैयार की थी उन्हें भी भर लेते हैं। जितनी आप चाहें उसके हिसाब से आप डाल सकते हैं। तो मैंने सभी में स्टफिंग भी डाल ली है। अब इस पर चीज़ डालेंगे। तो यहाँ पर इसमें चीज़ हम मोज़रेला चीज़ या फिर प्रोसेस चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर प्रोसेस चीज़ का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो मोज़रेला चीज़ और प्रोसेस चीज़ दोनों मिलाकर इन पर डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर प्रोसेस चीज़ का इस्तेमाल किया है। थोड़ी सी pizza seasoning इस पर डाल देंगे और उसके बाद इन्हें पकाने के लिए चलते हैं। तो इन सभी को मैंने तैयार कर लिया है। गैस पर रख दिया है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है और लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए इन्हें पकाना है। और तीन से चार मिनट में ही इस तरीके से जो हमारे ये appe pizza है बनकर तैयार हो जाते हैं। बहुत ही बढ़िया लगते हैं। देखिए नीचे से काफ़ी अच्छे से पक गए हैं। ये देखिए मैं और भी चेक करके दिखा देती हूँ। इस तरीके से आप एक बार चेक कर सकते हैं। अगर नहीं पके हैं तो आप एक बार एक दो मिनट के लिए और पकने दीजिएगा। इसे मैंने सर्व किया है Tomato sauce के साथ। आप भी इस तरीके से Dosa batter से ये appe pizza बनाकर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगते हैं खाने में। और शायद ही आपने कभी बनाया हो, नहीं बनाया तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे कहने पर। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया जो आपके ये appe pizza है बनकर तैयार होते हैं। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा।